आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Dsssb के अंदर जो पुरानी वैकेंसीज निकली हुई हैं उनका फाइनल सिलेक्शन भी रहता है, कुछ का मेडिकल रहता है या कुछ की अभी ज्वाइनिंग होनी है, तो इन पर हम बात करेंगे। इसके बाद साथियों, कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था आप लोगों को कि जो मालदीव्स है उसका जो नया प्रेसिडेंट बना है वो कौन बना है, तो इस उनका नाम है इब्राहिम मोहम्मद सोली। तो रुखसाना खान, रेशमा मलिक इनके करेक्ट आंसर है। इसके बाद जो आज का क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और आप लोग आंसर जरूर दें, सभी आंसर दें। तो आज का क्वेश्चन है, बैलून के अंदर कौन सी गैस पाई जाती है, मतलब जो गुब्बारे होते हैं उनमें कौन सी गैस पाई जाती है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसके बाद साथियों हम बात करते हैं जो Dsssb के अंदर आपको पता होगा काफी न्यू वैकेंसीज आई है और इन वैकेंसीज को अगर हमें जल्दी करवाना है, जल्दी निकलनी है वैकेंसीज, तो इनके लिए कुछ Step और भी लेने पड़ सकते हैं। जैसे आपको पता है NTT वाले हैं, स्पेशल वाले हैं, इनकी फाइनल ज्वाइनिंग भी रहती है और कुछ का ऐसा है कि जिनका भी फाइनल रिजल्ट भी रहता है। तो साथियों इसके लिए मैं चाहता हूं कि आप सभी साथी अशोक अग्रवाल सर को ट्वीट करें बार-बार, क्योंकि जो PRT के अलावा अन्य पोस्ट हैं उनमें इतने एक्टिव नहीं दिखते कैंडिडेट्स। तो आप लोग अपने ग्रुप बनाएं और सभी मिलकर अशोक अग्रवाल सर को ट्वीट करें, क्योंकि मेरे पास भी काफ़ी फ्रेंड्स के क्वेश्चंस आते हैं कि हमारा एग्जाम काफ़ी समय पहले हो गया और अन्य पोस्ट हैं जो उनका फाइनल सिलेक्शन तक हो गया है, हमसे पहले, मतलब हमसे बाद में उनका एग्जाम हुआ था और हमारा एग्जाम पहले होने के बावजूद भी हमारी प्रक्रिया इतनी स्लो क्यों है। तो साथियों इसके लिए ना आप ज़रूर अपना ग्रुप वगैरह बनाएं, आरटीआई लगाएं और आरटीआई से अच्छा है कि आप अशोक अग्रवाल सर के पास पर्सनली जाएं, उनसे अपनी बताएं कि हाँ। और मैं तो ये कहता हूं कि तीन तीन चार चार पोस्ट के कैंडिडेट्स एक साथ जाएं और तभी कुछ हो सकता है, क्योंकि बहुत स्लो काम हो रहा है। और अगर जल्द से जल्दी ये काम करवाना आपको न्यू वैकेंसीज के लिए भी और जो पुरानी वैकेंसीज हैं उनकी स्पीड को देखते हुए भी आप लोग अगर चाहते हैं कि वो काम जल्दी हो तो अशोक अग्रवाल सर को आप ट्वीट करें बार-बार, अपनी प्रॉब्लम बताएं, आप उनसे मिलें जाके। तो साथियों ऐसे बहुत अच्छा हो सकता है। और जो न्यू वैकेंसीज हैं उनके लिए आप जल्द से जल्द मेहनत करें, क्योंकि टाइम इतना है नहीं, क्योंकि एकदम वैकेंसीज आ जाएंगी। और ये नहीं कि चांस नहीं है, बहुत वैकेंसीज है, चांस आपको जरूर मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको चांस को यूज करना पड़ेगा।
अगर अच्छे से आप मेहनत करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी डिजर्विंग बेरोजगार रह जाएगा आपकी बार, और वैकेंसीज का एक पिटारा खुलने वाला है। लेकिन उससे पहले क्या है कि जो पुरानी वैकेंसीज है, अगर उनमें आप चाहते हैं कि जल्द से जल्द काम हो तो आप कई पोस्ट के कैंडिडेट्स कैंडिडेट्स मिलके आप अशोक अग्रवाल सर के पास जाएं, उनसे बात करें और सबसे पहले आप ट्वीट ही करके देखें, उनको बार बार ट्वीट करें या उनको मैसेज करें बार बार। तो साथियों ये अभी अपडेट है आप लोगों के लिए। अपडेट भी क्या, मैं आपको सिर्फ जानकारी देना चाहता हूँ और आप इस तरह हो सकता है कि आपकी जो वैकेंसीज है जल्दी क्लियर हो जाए। तो good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।